दोस्तो, बहुत अच्छी ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, एक पेरेंट है जिनका बेटा अभी रिटिन गजाम में शॉट लिस्ट हुआ है, एक और मैडम भी है, उनके भी बच्चे ने रिमस क्लियर किया है, जो हमारे स्टूडेंट रह चुके हैं, तो य अगर मैं पेरेंट होता तो मैं ऐसे इंस्टिटूट को थोड़ा कुशन मार्क लगा कर देखता हूँ, कोई भी इंस्टिटूट जो गारेंटी दे रहा है, शायद वो फेर मींस का इस्तेमाल नहीं कर रहा है, तो आपने ऐसे इंस्टिटूट से बचना है, मेरा और भी शेयर करना चाहता हूँ, कि जो शहीदों के बच्चे हैं, जिनके पिता ने देश के लिए अपनी जान दे दिये, उनसे हम किसी भी गाइडेंस के किसी भी कोस के कोई पैसे नहीं लेते, फौजियों के लिए स्पेशल डिसकाउंट और कई बहुत ज़्यादा गरीब परिवारों के बच्चे हैं, हमारी कांसलिंग टीम को ही मैंने आदेश दिया हुआ है, कि ऐसे बच्चों को फीस हम लेंगे, अपने टीचर को पे करेंगे नहीं, तो बिज़ा रहे हो टीचर कैसे अपना जिवन यापन करेंगे, लेकिन जहां पर जहां तक हम से हो सकता है, जो हमारा content है, जो हमारी fees है, इस परकार से हमने structure करी है, कि आप पर ज़्यादा लोड़ना पड़े, कई हैं सरकारी नौकरी में बहुत ज़्यादा जिनकी pay नहीं हैं, उनको हम parts में payment का option देते हैं, और कुछ जो बहुत ही गरीब परिवार से कोई belong करता है, उनका case to case basis हम उन बच्चे ने केवल YouTube पर course करके सैनिक स्कूल का exam clear किया है, अभी RMS के दो selection है, बहुत ज़्यादा वो नहीं थे, लेकिन जो सैनिक स्कूल का भी जो mark sheet आई है, जो OMR sheet सैनिक स्कूल ने, NTA ने दिये, उसकी basis पर जो parents से हमें feedback मिला है, बहुत positive feedback मिला है, बहुत सारे बच्चे ह जिन्होंने 500 से उपर भी number score किया है, और 220-230 की range में तो काफी सारे बच्चे हैं, जिन्होंने ये पढ़ाई करके 6 मेने और 1 साल का जो भी course लिया था, तो वो किया है, बाकी जो इनके parent की जो आप बात सुनते हैं, serving soldier बहुत मुझे खुशी है, और जो उनकी अच्छी बात म मुझे लगी कि वो चाहते हैं कि इस हमारे institute के बारे में अपने मित्रों के साथ शेयर करें, तो जो आप लोग ये video देख रहे हैं, जो हमारे channel को subscribe कर रहे हैं, पका ये जानकारी आपने share करनी है, मैंने आपको बताया कि case to case basis पर हम सब के साथ adjust करते हैं, कोई बच्चा बिलक टीम है हमारे पास, बहुत qualified टीम है और हम बहुत मेहनत करते हैं बच्चों के साथ में, तो आपने उसको भी appreciate करना है, तो आप इस video को देखें, इस video में मैं चाहूंगा कि जो parent के अंतर उनकी जो भावनाए हैं, उनको आप समझें, और मुझे लगता है कि जो parents इस प्रकार स जहन श्रीमान, सबसे पहले मैं करनल अमरदीब साब को बधाई देना चाहता हूं और साथ ही उनकी दर्बिनिंग एज की टीम को, जो आपके पढ़ाये हुए स्टूडेंटों ने RMS और सेनिक स्कूल के टेस्टों को क्वालिफाई किया है मैं नाइक हरिस्चंद, फादर आफ आदित्य चौधरी, भारतिय सेना में सर्विस कर रहा हूं मैं अपने सद्गुरू का सुक्राना अदा करता हूं, जो कि मुझे आपका लिंक मिला, एक एजुकेशन टीचर द्वारा जैसे ही मुझे लिंक मिला, सबसे पहले मैंने करनल अमरदीप साहब से फौन पर बात की, साहब से बात करके मुझे बहुत ही अच्छा लगा, साहब ने बहुत सारी जानकारियां दी दा बिनिंग एज के बारे मैं क्या तारीफ करूँ, यह अपने आप में ही कावले तारीफ है, जो कि कम से कम फीस में अच्छी से अच्छी एजुकेशन को प्रवाइड कराना तो ये सबसे अच्छी बात है कि घर में ही बच्चे को रहकर एक एजूकेशन को प्रवाइड किया गया जो कि ऑनलाइन था पर मुझे ऑनलाइन जैसा नहीं लगा यहाँ पर हर बच्चे का डाउट पूछना और हर बच्चे को बोलने का मौका देना दबिनिंग एज के बहुती अनववी टीचर है जो कोर्स के दोरान में पंका सर ने मैत पढ़ाया सुमित मैम ने इंगलिस पढ़ाई और तनमै सर ने जी के और इंटेलिजेंस को पढ़ाया और पूनमभणणारी मेम ने साइंस पढ़ाई इन सभी टीचरों का बहुती अवारी हूँ और बहुती अनुववी टीचर है और जब कलासे शुरू होती थी तो कभी मैं बैठता था साथ में जब मैं नहीं प्रिजेंट रहता था तो मेरी मिसस साथ में बैठती थी दबिनिंग इज एक बहुत ही बच्चों के लिए सुनेरा मौका लेकर आता है आया हुआ है और ये बर्ड में नमर वन पर चल रहा है साब ने अपने यूटूब चैनल में भी बताया है कि भारत में ही नहीं बर्ड में है ये नमर वन की पोजिशन पर है तो मैंने अपने फ्रेंड जो हमारे फ्रेंड सरकल है उनमें भी सब को बताया है कि आप अपने बच्चे को अगर आ रहे हैं मैं इसकी तैयारी करा रहे हैं तो इस बिनिंग इसे ही कोचिंग लें बहुत ही अच्छे हैं अनुवी टीचर्स हैं और अच्छी सी अच्छी पढ़ाते हैं बच्चों को पूरे डाउट किलियर करते हैं तो कहीं नों बोला कि ओनलाइन है मैं बोला यह ओनलाइन जैसा है नहीं आपको लगता है ओनलाइन है पर यह ओनलाइन जैसा है नहीं ओफलाइन जैसी पढ़ाई होती है नहीं तो आप एक बार ट्राई करके देखो तो बहुत ही अगर साब पर्मीशन दें तो इसमें मैं अपने गाउं में भी इसका आपका बिश्तार और ये इसको ले के जाना चाता हूँ कि मैं सोचता हूँ कि हर बच्चे को ये मौका मिले जो कहीं नहीं किसी के बारे में इनको जानकारी नहीं होती है तो मैं सबसे जाना इसका प्रचार और प्रचार कर रहा हूँ कि हर बच्चे को ये मौका मिले और सबसे बड़ा बात है कि इसमें एजुकेशन को बहुत अच्छी हासिल की जाती है एजुकेशन बार फिर से बदाई देता हूँ, जैहिंत!